सो, हे दोस्तों कैसे आप सभी लोग? उम्मीद करता हूँ बहुत ज्यादा अच्छे ही होंगे। तो आज की इस वीडियो में हम लोग काफी सारे एनिमे अपडेट्स के बारे में बात करेंगे। उसके अलावा आज हम लोग बात करेंगे ड्रैगन बॉल सुपर और ड्रैगन बॉल जी दोनों के बारे में बात करेंगे और नारुतो के बारे में बात करेंगे। इसलिए चलो बिना किसी देरी के अब इस वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो चलो सबसे पहले बात करते हैं एक सैड न्यूज के बारे में। तो पीरो स्टूडियो जिसमें नारुतो और ब्लीच जैसे एनिमे बने हैं, उस स्टूडियो के जो फाउंडर थे वो अब इस दुनिया में नहीं रहे, जिसको सुनने के बाद मुझे काफी ज्यादा बुरा लगा है। और comment सेक्शन में आप लोग जाके आर I P लिख सकते हो। बट एनीवेज चलो बात करते हैं अब कुछ एनिमे अपडेट्स के बारे में। तो उशिनोको का जो एनिमे है वो शेड्यूल हो चुका है अप्रैल 2023 के लिए। इसके अलावा अंकल फ्रॉम अनदर वर्ल्ड का एपिसोड 13 जो है वो कोविड के चलते डिले हो चुका है, जो कि सच बताओ तो ये काफी बुरी बात है क्योंकि ये एनिमे जो है वो बहुत टाइम से सिर्फ डिले होते जा रहा है। बट अब किया भी क्या जा सकता है, बस होप करते हैं कि एनिमे भी जल्द से जल्द हम लोग को देखने को मिल जाए। इसके अलावा चलो बात करते हैं सोनी ये के बारे में। तो सोनी ये के ऊपर कल हम लोग को एपिसोड 23 और 24 देखने को मिला था नारुतो का। और कल के एपिसोड्स में मैं बस यही कहूंगा कि रॉकली ने मेरा दिल जीत लिया। और जो लोग भी नारुतो देखते होंगे और उन लोगों ने रॉकली को इस तरह से देखा होगा तो मैं बस उन लोगों का रिएक्शन देखना चाहूंगा, क्योंकि रॉकली जो है वो एकदम रियल मोटिवेशन देता है सभी को। जैसा कि वो बहुत ही मेहनत करता है बेचारा, लेकिन फिर भी वो स्ट्रांग नहीं बनता है बाकियों की तरह, लेकिन फिर भी वो अपने दम पे अपने will power के ऊपर खड़ा होता है। और वो वाला सीन जब दिखाया जाता है तब वो बहुत ही ज्यादा एपिक लगता है वो सीन। और मुझे लगा था कि सीन को कट कर दिया जाएगा एपिसोड्स के अंदर, पर इस सीन को कट नहीं किया गया है, ये काफी अच्छी बात है। तो ओवरऑल कल एपिसोड देखने में काफी ज्यादा मजा आया। आप लोगों को कैसा लगा रॉकली को देखकर आप लोग मुझे comment सेक्शन में जाकर जरूर बताना। इसके अलावा बात करें अब सीजन टू में कितने एपिसोड बचे हैं, तो सीजन टू में मात्र दो एपिसोड बचे हैं जो कि आज टेलीकास्ट हो जाएंगे। आज रात में नौ बजे आप लोग देख सकते हो उन दोनों एपिसोड्स को। और उसके बाद फिर सीजन थ्री स्टार्ट हो जाएगा और सीजन थ्री में भी अभी काफी सारे अमेजिंग चीजें बाकी हैं, तो बिल्कुल ही मिस मत करना उन एपिसोड्स को भी। इसके अलावा काफी सारे लोग ये भी पूछ रहे थे मुझसे कि सीजन टू खत्म होने के बाद क्या सीजन थ्री जो है वो डिले कर दिया जाएगा जैसे सीजन वन के टाइम हुआ था। तो देखो ऐसा तो होगा नहीं, क्योंकि सीजन टू थ्री फोर का जो प्रोमो है वो एक साथ सोनी ने दिखाया है, इसका मतलब वो एक साथ सीजन भी दिखाएंगे। तो अगर सीजन टू आज खत्म होता है तो कल आप लोग को सीजन थ्री देखने को मिल जाएगा, क्योंकि शेड्यूल में भी सीजन थ्री अभी हम लोग को देखने को मिल रहा है। तो I hope करता हूँ कि आप लोग का ये वाला पॉइंट क्लियर हो गया होगा। लेकिन इसके अलावा हम लोग बात करते हैं अपने लास्ट अपडेट के बारे में, जो कि है Cartoon Network इंडिया के बारे में। तो आप लोग को पता ही होगा कि ड्रैगन बॉल सुपर जो है वो अब संडे को नहीं आता है। इसके अलावा ड्रैगन बॉल सुपर का जो न्यू टाइम था Cartoon Network के ऊपर वो था रात के आठ बजे, पर उस टाइमिंग को भी चेंज कर दिया गया था और अब उसकी जो नई टाइमिंग है वो फिर से नौ बजे कर दी गई है रात के। सो टू बी ऑनेस्ट मुझे कुछ समझ में नहीं आ रहा है कि Cartoon Network इंडिया करना क्या चाहते हैं ड्रैगन बॉल सुपर के साथ। मतलब ऐसा लगता है कि लोग ड्रैगन बॉल सुपर जो है वो टाइम पास के लिए दिखा रहे हैं, और शायद ऐसा हो भी सकता है क्योंकि ड्रैगन बॉल सुपर में अब शायद टीआरपी नहीं मिलती होगी। तो ड्रैगन बॉल सुपर तो कबाड़ा हो ही चुका है Cartoon Network के ऊपर, इसलिए अब हम सभी फैंस जो है वो इंतजार कर रहे हैं अब ड्रैगन बॉल जी का Cartoon Network के ऊपर। तो सबसे पहले बात करते हैं कि ड्रैगन बॉल जी जो है वो इतना डिले क्यों हो रहा है, वो जल्दी आ क्यों नहीं जाता है। तो मैंने पिछली वीडियो में ड्रैगन बॉल जी के बताया था आप लोगों को कि ड्रैगन बॉल जी जो है वो आप लोगों को नेक्स्ट ईयर देखने को मिलेगा। तो देखो ड्रैगन बॉल जी एनिमे जो है वो ड्रैगन बॉल सुपर से काफी ज्यादा अलग है, क्योंकि जहां ड्रैगन बॉल सुपर में आप लोगों को खून खराबा देखने को नहीं मिला था, वहीं अगर ड्रैगन बॉल जी के बारे में बात करें तो उसके अंदर आप लोगों को काफी ज्यादा खून खराबा देखने को मिलेगा। इसलिए Cartoon Network जो है वो ड्रैगन बॉल जी को सेंसर करते होंगे अभी। और इसके बाद हम लोग बात करें कि अब Cartoon Network के ऊपर ड्रैगन बॉल जी हम लोग को कब तक देखने को मिलेगा, तो इसका जवाब तो किसी के पास है नहीं, लेकिन एक प्रिडिक्शन है मेरे पास, और वो ये है कि Cartoon Network जो है वो अपने old shows को वापस ला रहे हैं धीरे धीरे कर कर। और इसका साफ एग्जाम्पल है ben10 ultimate alien, जो कि सेकंड जनवरी से स्टार्ट होने वाला है सुबह साढ़े दस वजह से। तो देखा जाए तो Ben10 अल्टीमेट एलियन पहले भी टेलीकास्ट हो चुका है, लेकिन इसे फिर से Cartoon Network के ऊपर लाया जा रहा है। मतलब Cartoon Network जो है वो धीरे धीरे अपने old shows वापस ला रहे हैं। लेकिन Cartoon Network ने ऐसा पहले भी किया था, जैसे कि उन लोगों ने वी बियर बेर्स लाया था, उसके अलावा एडवेंचर टाइम लाया था और हड्डी मेरा बड्डी वाला शो लाया था। और भी ऐसे काफी सारे old shows थे जो उन्होंने लाए थे, लेकिन उन्हें भी धीरे धीरे करके बंद कर दिया गया है। और अगर आप लोग मेरे पुराने सब्सक्राइबर हो तो मैंने आप लोगों को इसका रीजन ही बताया था कि उन शोज को क्यों बंद किया गया था। और उन शोज को इसलिए बंद किया गया था क्योंकि उन शोज को जो है वो बस एक तरह से एक्सपेरिमेंट के लिए चालू किया गया था। और अब मुझे लगता है कि जनवरी से Cartoon Network जो है वो अपने old shows को वापस लाने लगेंगे धीरे धीरे, जैसे अभी वो Ben10 अल्टीमेट एलियन स्टार्ट कर दिया उन लोगों ने, वैसे ही शायद हम लोग को आगे जाते जाते ड्रैगन बॉल जी भी देखने को मिल जाए, क्योंकि इसके काफी ज्यादा चांसेस थे। और अगर ड्रैगन बॉल जी के साथ भी ऐसा हुआ तो शायद हो सकता है कि ड्रैगन बॉल जी जो है वो हम लोग को समर के टाइम देखने को मिल जाए, यानी मेरा मतलब है मई जून जुलाई के महीने में हम लोग को शायद ड्रैगन बॉल जी देखने को मिल जाएगा। तो आप लोग का क्या ओपिनियन है ड्रैगन बॉल जी को लेकर, आप लोग मुझे comment सेक्शन में जाकर जरूर बताना है। और बस आज की वीडियो यहीं पर एंड करते हैं। I hope करता हूँ आपको ये वीडियो अच्छा लगा होगा। अगर ये वीडियो अच्छा लगा है तो जाकर इस वीडियो को लाइक कर दो, चैनल को जाकर सब्सक्राइब कर दो ऐसे अमेजिंग वीडियोस के लिए। और मैं मिलता हूँ बस तुम लोगों से ऐसी अगली वीडियो में, तब तक के लिए गुड बाय।